Friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए बनाऊंगी ओवर राइप पपीते से दो इनक्रेडिबल डिश, जिनमें से एक होंगे इस पके हुए पपीते की खीर, जिन्हें बनाने के लिए हमें ना ही गैस ओवन जलाने की ज़रूरत है और ना ही दूध और शक्कर की। तो शुरू करें। यहाँ मैंने ले लिया है 10 पीस कागज़ी बादाम यानी कि आलमंड और 10 पीस काजू के, और हमें चाहिए 7 से 8 पीस खजूर। इन्हें मैं सोक कर दूंगी हॉट वाटर में 15 से 20 मिनट के लिए। और ये देखिए फ्रेंड्स, 15 से 20 मिनट गुजर चुके हैं और हमारी खजूर अच्छी तरह से सोक हो चुकी है। इन्हें हमें अच्छी तरह से कर लेना है डीसीडेड, ये देखें इस तरह से। और मैं ट्रांसफ़र कर दूंगी अपने मिक्सर के पॉट में। और आलमंड को भी हमें डी स्किन कर देना है इस तरह से, ये देखिए। और ये हो गए हमारे आलमंड डी स्किन। और मैं दोनों ड्राई फ्रूट्स को कर दूंगी ट्रांसफ़र अपने पॉट में। और हमें ले लेना है कंडेंस मिल्क। ये मैंने यहाँ ले लिया 1 टेबल स्पून कंडेंस मिल्क। ये हल्के से टाइट हो चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इन्हें हमें कर लेना है कोर्स ग्राइंड, यानी कि दरदरा इन्हें हमें पीस लेना है। ये देखें, ग्राइंड करने के बाद इनकी टेक्सचर कुछ ऐसी होंगी। ये रही आपके सामने, आप देख सकते हैं। अब इन्हें मैं कर दूंगी साइड और ले लेना है हमारे ओवर राइप पपाए को। इस सीड को मैं अलग कर रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपीज़ आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन टैप करना ना भूलें और लाइक बटन को भी काइंडली हिट कर दें। और ये हमारे पपाए सारे कट गए, जिनमें से हाफ मैं ट्रांसफ़र करूँगी अपने उन्हीं कोर्स ग्राइंड ड्राई फ्रूट्स के पॉट में और हमें इन्हें फाइन पेस्ट कर लेना है। ये रही हमारी फाइन पेस्ट पपाए की। ये देखें, इन्हें भी मैं ट्रांसफ़र करूँगी अपने एक बड़े से दूसरे बोल में, जिस तरह से यहाँ देखिए मैं कर रही हूँ। हो गए सारे हमारे पपाए ट्रांसफ़र अपने बोल में। और फिर से उसी मिक्सर पॉट में हमें अपने बचे हुए पपाए को ट्रांसफ़र कर देना है। ये देखिए मैंने इनमें ड्रॉप कर दिया। और हमें ले लेना है लगभग one and half tablespoon powder milk. ये मैंने डाल दिया। इनकी भी हमें एक फ़ाइन पेस्ट बना लेनी है। ये देखिए आपके सामने तैयार है फ़ाइन पेस्ट। और अब मैं इन्हें भी ड्रॉप कर दूंगी पहले वाले पपाए के बोल में। ये देखिए मैंने ट्रांसफ़र कर दिया, ये अच्छी तरह से ट्रांसफ़र हो गए हैं। अब हमें इन दोनों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से करीब 5 से 7 मिनट तक मिक्स करते रहना है, जिस तरह से मैं यहाँ कर रही हूँ। ये जितनी अच्छी तरह से मिक्सअप होंगे हमारी dessert उतनी बेहतरीन बनने वाली है।
ये देखें, और ये हो गए हमारे मिक्सिंग अच्छी तरह से। और या, और अब मैं यहाँ ले रही हूँ थ्री पीसेस फिरनी साउसर, जिन पे मैं अपने इस नॉन कुक्ड फिरनी को सर्व करूँगी। ये देखिए किस तरह से ये हमारे सामने बनकर तैयार हो गई, बिना कुक किए, बिना किसी हार्ड वर्क के बेहतरीन dessert, जिनके सामने घंटों मेहनत किए हुए खीर और फिरनी भी हो जाएंगी फेल। इन्हें मैं गार्निश कर रही हूँ ग्रेटेड पिस्ते से। ये देखिए इस तरह से मैंने सूखे हुए पिस्ते को ग्रेट कर दिया अपनी सभी डिश पे। ये रहे हमारे सारे पिस्ते से डेकोरेटेड और मैं इनमें डाल रही हूँ रेड कलर की टूटी फ्रूटी, जिनसे इनकी लुक और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो जाए। और यहाँ सेंटर पे मैं रखने वाली हूँ एक बड़े से चेरी को, ये देखिए इस तरह से। और साइडों में भी हमें डाल देना है दूसरे किसी कॉम्बिनेशन की टूटी फ्रूटी। और ये आपके सामने तैयार है बेहतरीन पके हुए पपाये की फिरनी या खीर या फिर dessert. तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये बेहतरीन dessert की रेसिपी? कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर मुझे बताएं, मुझे इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट का। और आ जाते हैं आप दूसरी रेसिपी की तरफ। यहाँ भी हमने अपने पपाये को कर लिया डिसीडेड, जिस तरह से मैंने पहले वाले पपाये को किया था। ये हमारे सारे सीड निकल चुके हैं। अब मैं इन्हें स्लाइस करूँगी और फिर धीरे-धीरे इन्हें पील ऑफ कर लूँगी। और ये कंप्लीट हो गई हमारी पीलिंग, आपके सामने तैयार है पील्ड पपाये। अब इन्हें मैं स्मॉल पीसेस में कट कर रही हूँ। ये देखिए, जैसे भी रफली भी आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और फ्रेंड्स, आप जान लें, सब्सक्राइब बटन एक बार ही हिट करना पड़ता है और हमेशा के लिए आप मेरे दोस्त बन जाएंगे। और हाँ, बेल आइकन टैप करना आप ना भूलें। और ये कट गए हमारे सारे पपाये। हमें ड्रॉप कर देना है इनमें कुछ खजूर के दाने को, जिन्हें मैं डिसीडेड कर ले रही हूँ इस तरह से। अब हमें ट्रांसफ़र कर देना है इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को अपने बड़े से मिक्सर के जार में। ये मैंने कर दिया। फ्रेंड्स, क्या आपको पता है, आप इन दोनों ही रेसिपी को किसी भी सीज़न में बहुत ही आसानी से एंजॉय कर सकते हैं। यहाँ हमने ले लेना है हनी वन टेबलस्पून के करीब। ये मैंने ले लिया और मैं ले रही हूँ यहाँ गुड़ के बने हुए बताशे को। बिना शक्कर के मैं बना रही हूँ, इसलिए गुड़ के बताशे बहुत हेल्दी होते हैं, ये हम सभी जानते हैं। और मैं इन्हें कर रही हूँ फाइनली ग्राइंड, क्योंकि ये बनने वाली है बेहतरीन स्मूदी। और देखिए ये ग्राइंड कंप्लीट हो गई और तैयार है स्मूदी आपके सामने। इनमें मैं ऐड कर दूंगी कुछ क्यूब्स आइस के और फिर से इन्हें हमें एक बारी से घर अब हमें ले लेना है दो ग्लासेस, जिनमें मैं ये बेहतरीन स्मूदी आपके लिए सर्व करने वाली हूँ। इनमें भी हमें ले लेना है थोड़े से हनी, जिस तरह से मैं ड्रॉप कर रही हूँ। इनके टेस्ट और इन्हेंस हो जाएंगे। आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं अगर आप कम मीठा खाना चाहते हैं तो। और मैंने ले लिया कुछ पत्तियाँ मिंट की, यानी कि पुदीने के पत्ते, जिन्हें मैंने अपने हाथों से क्रश किया है और ताकि इनकी स्मेल बेहतरीन आए हमारी स्मूदी में। अब हमें ड्रॉप कर देना है हमारे ग्राइंड किए हुए इस लजीज पपाए के स्मूदी को। जिस तरह से मैं कर रही हूँ आप भी इसी तरह से बनाएं, I am sure आप बहुत तारीफ़ पाएंगे। और यहाँ मैंने ले लिया कुछ टूटी फ्रूटी, ये ऑप्शनल है लेकिन लुक्स अच्छे आ जाते हैं इससे। ग्रीन और ऑरेंज की कॉम्बिनेशन हो जाती है। मिंट के लीफ से हमें डेकोरेट कर देना है और तैयार है ये आपके सामने बेहतरीन स्मूदी। तो फ्रेंड्स, दोनों ही रेसिपी आपको कैसी लगी काइंडली हमें बताएं। मुझे आपके रिप्लाई और फीडबैक का बहुत इंतज़ार रहता है फ्रेंड्स, क्योंकि आपके सब्सक्रिप्शन, कमेंट्स और लाइक he मुझे मोटिवेट करते हैं कि आपके लिए मैं हर बार कुछ नया इन्वेंशन करूं। तो रमज़ान के महीने शुरू हो चुके हैं, देर किस बात की है, ट्राई करें, ख़ुद पिएं, ख़ुद खाएं और अपनों को खिलाएं। अगर बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है तो फ्रेंड्स में शेयर करें, लाइक बटन को हिट करें। Thanks for watching.